अगर आप Zerodha इस्तेमाल करते हो तो मोबाइल पर एक ही स्क्रीन पर दो चार्ट अगर आपको ओपन करने हैं तो बहुत ईजिली कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो मैंने Zerodha ओपन कर रखा है और यहाँ पर दो चार्ट हमने ओपन कर रखे हैं और यहाँ पर चार्ट का ऑप्शन रहता है, बहुत सारे चार्ट के ऑप्शंस हैं। यहाँ पर जैसा चाहें चार्ट ओपन कर सकते हो। सिंगल चार्ट चाहिए तो सिंगल चार्ट, डबल चार्ट चाहिए तो दो चार्ट हम ओपन कर सकते हैं। ठीक है, कैसे ओपन करना है ये अभी हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करना है। यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र ले लीजिए। मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र मान लीजिए क्रोम ब्राउज़र में ही ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर सर्च बार में बस आपको Zerodha टाइप करके सर्च करना है। जैसे ही Zerodha सर्च करोगे तो यहाँ पर Zerodha नाम का ये वेबसाइट है, Zerodha की ऑफिशियल वेबसाइट, इस पर क्लिक करना और यहाँ पर Zerodha की जो वेबसाइट है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। यहाँ पर थ्री लाइन्स पे क्लिक करिए, उसके बाद यहाँ पर काइट का एक ऑप्शन रहेगा, यहाँ पर क्लिक करिए। काइट पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन मिल जाएगा। जो भी आपकी यूज़र आईडी होगी वो यहाँ पर डाल के और पासवर्ड डाल के लॉगिन हो जाना। तो मैं यहाँ पर लॉगिन हो जाता हूँ। तो यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के जब आप लॉगिन हो जाओगे ब्राउज़र पर Zerodha अकाउंट से, तो यहाँ पर इस तरह से आपका पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। पहला जो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा ये वॉच लिस्ट का है, दूसरा और यहाँ पर जो फाइनल ऑप्शन है, यहाँ पर जो स्टॉक्स आपने ले रखे होंगे इंट्राडे में वो आपको देखने को मिल जाएंगी। और यहाँ पर होल्डिंग्स का ऑप्शन है, यहाँ पर होल्डिंग्स आपको दिखाई देंगी। पहले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर मान लीजिए निफ्टी फिफ्टी हमें ओपन करना है तो इस पर हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पर चार्ट का ऑप्शन रहेगा, चार्ट पे क्लिक करना है। चार्ट पे क्लिक करोगे तो इस तरह से आपका चार्ट यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब दो चार्ट आपको ओपन करने हैं तो यहाँ पर जो ऑप्शंस रहते हैं इस तरह से ड्रैग करोगे तो यहाँ पर एक स्क्वायर टाइप का ये ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर चार्ट के ऑप्शन रहेंगे, किस फ्रेम में आपको चार्ट ओपन करने हैं। तो सेकंड वाला इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दो चार्ट हमारे इस तरह से ओपन हो जाएंगे। ठीक है, अब ऊपर वाले चार्ट का अगर टाइम फ्रेम चेंज करना है तो यहाँ पर वापस से पीछे आ जाते हैं, बैक करके ये स्क्रॉल डाउन इधर करके, तो यहाँ पर पंद्रह मिनट लगा हुआ है, इसको क्लिक करेंगे और पाँच मिनट अगर लगाना चाहता हूँ तो पाँच मिनट पे हमने ओपन कर लिया ऊपर वाले को। अब नीचे वाले चार्ट का अगर टाइम फ्रेम चेंज करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे सेकंड वाले पे। इस पर क्लिक करने के बाद फिर से टाइम फ्रेम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर मान लीजिए वन डे का चार्ट ओपन करना है तो वन डे पे क्लिक किया और यहाँ पर वन डे का चार्ट हमारा इस तरह से ओपन हो जाएगा। तो देखिए अलग अलग टाइम फ्रेम पे हम चार्ट ओपन कर सकते हैं। और यहीं से अगर आपको चेंज करना हो निफ्टी फिफ्टी जहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पर क्लिक करके बैंक निफ्टी ओपन करना हो तो यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो। ठीक है, कोई और स्टॉक वगैरह ओपन करना है तो यहीं से क्लिक करके स्विच कर सकते हो। और किसी एक चार्ट को अच्छे से एनालाइज करना है तो यहाँ पर जूम इन जूम आउट का ऑप्शन रहेगा, यहाँ पर क्लिक करके बड़े फ्रेम पे इसको ओपन कर सकते हो। फिर से जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे जूम इन पे तो जूम इन जूम आउट हो जाएगा। तो मान लीजिए कोई ट्रेंड लाइन वगैरह डालनी हो तो यहाँ पर जूम वाले पे क्लिक करिए, चार्ट जूम हो जाएगा इस तरह से। और यहाँ पर ट्रेंड लाइन वगैरह कोई डालनी है तो यहाँ पर एरो बना होता है, यहाँ पर क्लिक करिए, ट्रेंड लाइन पे क्लिक करिए। यहाँ पर जो भी लाइन हॉरिजॉन्टल वगैरह डालनी हो इस तरह से यहाँ पर डाल लीजिए। कलर करना हो कलर कर लीजिए, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर जूम आउट पे फिर से हमने क्लिक किया तो यहाँ पर वापस से हम दोनों चार्ट एक साथ हमारे ओपन हो गए हैं और ये रही हमारी ट्रेंड लाइन दोनों चार्ट में इस तरह से लग चुकी है। तो इस तरह से अगर आपको दो चार्ट एक ही फ्रेम में ओपन करना है Zerodha पर, तो आप मोबाइल में बस ब्राउज़र पर Zerodha का ओपन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको चार्ट के ऑप्शन मिल जाएंगे स्विच करने के, दो चार्ट में, सिंगल चार्ट में, जैसा भी आपको ओपन करना हो कर सकते हो। कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।